Hello friends, welcome to Deelicious Cravings kitchen. आप सभी का स्वागत है आपके अपने किचन में।
तो चलिए आज बनाते हैं paneer Patiya, जो कि पंजाब की बहुत फेमस डिश है और ख़ास करके जब आप होटल या रेस्टोरेंट में जाएंगे तो ये एक ऐसी डिश है जो सबसे ज़्यादा सर्व की जाती है और सबसे ज़्यादा डिमांड में होती है। इसे बनाया जाता है पापड़ के साथ। पापड़ के अंदर एक स्टफिंग डाली जाती है और उसे रोल किया जाता है। सबसे पहले हम ले लेंगे एक कढ़ाई और उसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच तेल, एक छोटा चम्मच जीरा, और जीरा जैसे ही चटक जाता है हम इसमें डालेंगे एक बड़ी साइज़ का प्याज जिसे मैंने बहुत बारीक सा काट लिया है। गैस के फ्लेम को आपको लो टू मीडियम रखना है और इसे कंटिन्यूसली इसी तरह से सौते करते रहना है जब तक कि ये हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए। इसे बिल्कुल गोल्डन ब्राउन मत कीजिएगा क्योंकि प्याज का जो क्रंच है वो बरकरार रहे और इसे बिल्कुल भी हाई फ्लेम पर या बिल्कुल लो फ्लेम पर मत पकाइएगा। अब डालिए इसमें एक छोटा चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की paste. Low to medium flame पर इसे भी अच्छी तरह से पका लीजिए ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। और मैं यूज़ कर रही हूँ अपना रेगुलर स्पैचुला क्योंकि मुझे इसी की आदत है और इसकी वजह से कढ़ाई भी बहुत क्लीन रहती है। तो चलिए अब डालते हैं इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर जिन्हें मैंने चॉप कर लिया है, स्वाद अनुसार नमक, हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च और ये है पनीर का खास मसाला, शाही पनीर मसाला। बस इन सारे सूखे मसालों को आपको खूब अच्छी तरह से चला लेना है और इन्हें मिक्स कर लेना है। तो जैसे ही आपके ये मसाले अच्छी तरह से पक जाते हैं, हम इसमें डाल देंगे अब थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। एक बार फिर से हम सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इस मसाले को अच्छी तरह से अब पकने देंगे। बहुत ज़्यादा हमें टमाटर को सॉफ्ट नहीं करना है, हल्का सा क्रंची ही रखना है इन सारी चीज़ों को। और अब निकाल लीजिए दो चम्मच मसाला अलग से, मैं बाद में आपको बताऊंगी कि ये मैंने क्यों किया। मसाला अब पूरी तरह से पक चुका है। अब डालिए इसमें करीब करीब हंड्रेड ग्राम्स पनीर है ये। तो पनीर को मैंने ग्रेट कर लिया है और इसमें डाल देंगे हम अब ये ग्रेटेड पनीर। अब पनीर डालने के बाद इसे हम थोड़ा सा चला लेंगे और उससे पहले हम डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। बेसिकली देखा जाए तो आपको पनीर भुर्जी बनानी है, लेकिन प्याज को पूरी तरह से नहीं पकाना है। तो ये स्टफिंग हमारी पापड़ के अंदर जाने वाली है और हम इसलिए कर रहे हैं ये ताकि ये जो पनीर है ये पूरी तरह से ड्राई हो जाए, इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी ना रहे। तो चलिए हमारी स्टफिंग तो रेडी हो चुकी है, इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसे अच्छी तरह से ठंडा कर लेते हैं और उसके बाद ही हम फिल करेंगे ये पापड़ के अंदर। अब इस सेम कढ़ाई में मैं आगे का काम करने वाली हूँ। सेम कढ़ाई में हम अब डालेंगे फिर से दो बड़े चम्मच तेल। गैस के फ्लेम को लो रखिए और अब डाल दीजिए इसमें खड़े मसाले, इलायची, लौंग, दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, तेज पत्ता, ये सारे खड़े गरम मसाले और एक छोटा चम्मच हमने डाल दिया है यहाँ पे जीरा। मसालों को थोड़ा सा पका लीजिए अच्छी तरह से ताकि इनके फ्लेवर्स पूरी तरह से उतर आए इस तेल में।
और जैसे ही मसाले पक जाते हैं, अब हम डालेंगे दो बड़े साइज़ के प्याज जिन्हें मैंने लंबा लंबा काट लिया है। अब गैस के फ्लेम को हाई करिए और इस प्याज को खूब अच्छी तरह से हमें पकाना है। तो देखिए, प्याज को हमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। जब तक कि हमारा ये प्याज पक रहा है, हमने गैस को लो फ्लेम पे रखा है, हमने ले ली है एक प्लेट और ये जो पापड़ है, ये सिंधी पापड़ है वैसे तो, इसे हमें पानी में इस तरह से दोनों तरफ से भिगाना है, डिप करना है और इसका एक्सेस पानी निकाल कर इसे रख देना है एक टाल के ऊपर। जनरली जब ये डिश बनती है तो बहुत बड़ी साइज़ का पापड़ यूज़ होता है, ऑलमोस्ट जो आप मेरी प्लेट की साइज़ देख रहे हैं, लेकिन मेरे पास घर में ये पापड़ अवेलेबल है तो मैं इसी से बना रही हूँ। तो देखिए, पापड़ अब काफ़ी अच्छी तरह से भीग चुका है। अब हम ले लेंगे एक कपड़े के ऊपर इस पापड़ को और इसका एक्स्ट्रा जो पानी है वो अच्छी तरह से सुखा लेंगे और अब डालेंगे हमारी ये पनीर की स्टफिंग। स्टफिंग को थोड़ा सा आगे रखिएगा, ना बहुत बीच में ना बहुत साइड में। हल्का सा हम इसे फोल्ड करेंगे, इसलिए आपको इसे थोड़ा सा आगे रखना है। और सबसे पहले इसे इस तरह से फोल्ड कर लीजिए, बिल्कुल स्प्रिंग रोल की तरह, और साइडों से अब इसे फोल्ड कीजिए। बहुत हल्के हाथों से करना है क्योंकि पापड़ अब बहुत ही ज़्यादा भीग कर डेलिकेट सा हो गया है। तो इस तरह से साइडों से लपेटने के बाद टाइटली इसे रोल करना है और ये बन गया हमारा एक रोल। उनके पास जो पापड़ होता है वो बहुत बड़ी साइज़ का होता है, या फिर जनरली तीन पापड़ को एक साथ रखकर ये रोल बनाए जाते हैं और बड़ा सा रोल होता है और उसे टू हाफ्स में कट कर लेते हैं। तो देखिए, एक और रोल मैंने बना लिया है आपको दिखाने के लिए। तो इसी तरह से सारे रोल मैं रेडी कर लूँगी। मेरे पास जितना भी मसाला है, ये पनीर की जो स्टफिंग है उससे बन चुके हैं छः रोल्स। तो आगे बढ़ते हैं, इन रोल्स को अब हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो देखिए, तब तक हमारा ये मसाला जो है ये भी पक चुका है धीमी आंच पर। देख रहे हैं आप, ये ट्रांसलूसेंट हो चुका है, काफ़ी अच्छी तरह से ये पक चुका है। तो अब थोड़ी सी जगह कर लेंगे बीच में और डाल देंगे हम अदरक लहसुन और हरी मिर्ची की पेस्ट। इसी के साथ साथ हम इसमें डालेंगे अब मेलन सीड्स और तिल। ये दोनों चीज़ें मैंने भिगो कर रखी थी। दो चम्मच मैंने डाल दिए हैं मेलन सीड्स और तिल। थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी। इसी के साथ साथ हम डालेंगे इसमें एक बार फिर से शाही पनीर मसाला, एक बड़ा चम्मच, और एक छोटा चम्मच हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और कसूरी मेथी। अब इन सारे सूखे मसालों को हम इस प्याज में खूब अच्छी तरह से पका लेंगे ताकि ये जो मसाले हैं ये बहुत अच्छी तरह से पक जाए और ये प्याज जो है अब ये धीरे धीरे पकने लगा है।
अब हम इसमें डाल देंगे टमाटो प्यूरी। मैंने करीब करीब दो मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए, उसे अच्छी तरह से पीस लिया।
और इसमें डाल दीजिए अब ये टमाटर की प्यूरी। और इसे भी हम खूब अच्छी तरह से पका लेंगे धीमी आंच पर, जब तक कि ये मसाले पूरी तरह से पक नहीं जाते और तेल नहीं छोड़ देते। अब लगा दीजिए इसे ढक्कन और रख दीजिए इसे सात आठ मिनट के लिए धीमी आंच पर पकने के लिए अच्छी तरह से। जब तक वो मसाला पकता है, हम लेंगे एक नॉनस्टिक तवा और उस पर लगा देंगे बढ़िया सा तेल। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं तवे पे थोड़ा सा इसे शैलो फ्राई या फिर आप बोल सकते हैं कि हल्का हल्का इसे पका रही हूँ मैं, क्योंकि हम ऑलरेडी सब्ज़ी में बहुत ज़्यादा ऑयल यूज़ कर रहे हैं, इसलिए मैं इसे तवे पे बना रही हूँ। तो तवे पे रख दीजिए ये सारे रोल्स अच्छी तरह से और इन्हें उलटते पलटते साइडों से ऊपर नीचे हर तरफ से आपको पकाना है। बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी से हो जाएंगे ये पापड़ और अंदर का मसाला तो ऑलरेडी पका हुआ है। तो आपको गैस के फ्लेम को हाई रखना है दो मिनट के लिए, जब तक कि तवा गर्म हो जाए। जब ये एक तरफ से अच्छी तरह से पक जाए तो इसे पलटा दीजिए और देखिए इस तरह से आपको ये जो रोल्स हैं ये पूरी तरह से इसी तरह से ढंग से पकाने हैं ताकि हमारे ये रोल्स बिल्कुल भी कच्चे ना रहे। तो उलटते पलटते साइड से हर तरफ से आपको इसे बहुत इवनली पका लेना है और ये हल्के से क्रिस्पी हो जाएंगे और बहुत ही स्वाद लगते हैं। इसके अंदर की जो स्टफिंग है वो बहुत ही टेस्टी लगती है। देखा आपने, इस तरह से साइडों से भी हमें हल्का सा पकड़कर इसे इस तरह से टिल्ट करते हुए पका लेना है। तो लीजिए ये पापड़ के जो रोल्स हैं ये तो पूरी तरह से रेडी हो चुके हैं। गैस को कर दीजिए ऑफ और आगे बढ़ते हैं। तो कढ़ाई में जो हमने मसाला रखा था पकने के लिए, अब ढक्कन खोलकर देखिए ये काफ़ी अच्छी तरह से पक चुका है। ये साइडों से तेल छोड़ चुका है। अब इस मसाले में हम डालने वाले हैं आधा कप पानी। इसे थोड़ा सा पानी डालकर हम चला लेंगे और उसको अच्छी तरह से पका लेंगे। जैसे ही ये मसाला पक जाता है इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में, ठंडा कर लेंगे और इसकी एक बढ़िया सी पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए पानी डालने के बाद अब ये मसाला पूरी तरह से पक चुका है। गैस के फ्लेम को कर दीजिए ऑफ और इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लीजिए। और जैसे ही ये मसाला ठंडा हो जाता है इसे ग्राइंड करके इसकी बढ़िया सी पेस्ट बना लीजिए कुछ इस तरह से। तो हमारी ये जो पेस्ट है अब ये पूरी तरह से रेडी हो चुकी है। तो सेम कढ़ाई लेकर उसमें हम डालेंगे अब एक से दो बड़ा चम्मच तेल और तेल को हम खूब अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाता है उसमें हम डालेंगे ये मसाला, ये जो हमने पेस्ट बना के रखी है। और हाई फ्लेम पर हम इसे खूब अच्छी तरह से पका लेंगे जब तक कि ये भी तेल ना छोड़ने लगे। और इसी दौरान हम डालेंगे इसमें जो हमने थोड़ा सा मसाला बचा के रखा था, किसी वजह से वो क्लिप शूट होने के बावजूद भी मिस हो चुकी है।
तो अब वो मसाला डालने के बाद इसे अच्छी तरह से चला लीजिए, थोड़ा सा पानी डालिए और ढक्कन लगाकर इसे आप करीब करीब 10 से 15 मिनट तक पकने दीजिए। और 10-15 मिनट में आप देखेंगे ये ग्रेवी पूरी तरह से रेडी हो चुकी है और पूरा तेल छोड़ चुकी है। अब आप चाहें तो इसे और भी पतला कर सकते हैं, थोड़ा सा पानी डालकर आप इसे पतला कर सकते हैं, जैसा आप चाहें वैसी इसकी कंसिस्टेंसी रख सकते हैं। अब चलिए इसे परोस देते हैं। तो हमारे रोल्स पूरी तरह से रेडी हो चुके हैं। इसे हम कर लेते हैं कट। मैं आपको दिखाती हूँ कि ये ऊपर से बहुत क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही स्वाद लग रहे हैं उस पनीर की स्टफिंग की वजह से। तो देखिए, वैसे तो इनके जो रोल्स होते हैं वो बहुत बड़े होते हैं, या फिर आप तीन पापड़ को ज्वाइन करके और फिर एक बड़ा रोल बना सकते हैं और उसे टू हाफ्स में कट कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि हमारे पास घर में छोटे-छोटे पापड़ हैं तो मैंने छोटे पापड़ में ही ये बनाया है। तो लीजिए, अब रोल तो पूरी तरह से रेडी हो चुके हैं, इसे हम परोस लेते हैं। तो मैं इसे सर्व कर रही हूँ अपने तरीके से, आप जैसे चाहे वैसे सर्व कर सकते हैं। ग्रेवी अभी भी मुझे थोड़ी सी थिक लग रही है तो हम इसमें डाल देते हैं पानी। इसे अच्छी तरह से थोड़ा सा बनाकर उबालकर और फिर परोसते हैं। तो लीजिए, मैंने ग्रेवी भी पतली कर दी है। अब इसके ऊपर डाल दीजिए गर्मा गर्म ये ग्रेवी और एंजॉय कीजिए अब paneer Patiya को गर्मा गर्म तंदूरी नान के साथ, बटर नान के साथ और गरम गरम जीरा राइस के साथ। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पे अगर नए हैं, पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाकर ऑल पे प्रेस कीजिए। And thank you for watching the video.